Hello everyone, welcome to abhimanu IAS. I hope you all are doing great. My name is Akshay Soni, Reasoning Mentor at abhimanu IAS, and today in this session that is Abhyas 2.0, इसका जो रीजनिंग का सेशन है that is for Haryana Civil Services 2024. आज के सेशन में आज हम डिस्कस करेंगे ब्लड रिलेशन टॉपिक, ठीक है। I hope आपने प्रीवियस वीडियोस को भी गो थ्रू किया होगा रीजनिंग की। रीजनिंग जो कि एक इम्पॉर्टेंट जो है सी सेट सी सेट का एक पार्ट बन जाता है for clearing the C SAT exam, ठीक है। क्योंकि आपने देखा होगा कि 2023 का जो प्रीवियस ईयर का अपना सी सेट का एग्जाम हुआ था उसमें काफ़ी क्वेश्चन रीजनिंग से आए थे। इवन आप जो है उसी में से अगर उन क्वेश्चन को कर लेते तब भी आप जो है एक सिग्निफिकेंट स्कोर उसमें से सी सेट में कर सकते थे, ठीक है। तो आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे ब्लड रिलेशन टॉपिक जो कि इंपॉर्टेंट टॉपिक है, और इसकी वेटेज वेटेज की अगर हम बात करें तो इसमें से तीन से चार क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। तो प्रीवियस क्वेश्चंस को अगर हम गो थ्रू करते हैं, ठीक है, ये क्योंकि पी वाई क्यू का सेशन है तो इसमें पी वाई क्यू के साथ में मैं आपको कंसेप्ट भी बताता रहूंगा, ठीक है। तो सेशन को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं जो कि आपका ब्लड रिलेशन का टॉपिक है, ठीक है, ये आपका सिक्स सेशन है, ठीक है। प्रीवियस सेशन को भी आपने गो थ्रू करना है अगर आपने गो थ्रू नहीं किया। देखिए जैसे कि अगर हम बात करें एच सी एस प्रीलिम जिसका कि फास्ट ट्रैक जो है बैच जिसको कि हम कंटिन्यू कर रहे हैं, ठीक है, ये 75 डेज का ये कोर्स है जिसमें कि आ, ये लाइव बैच है और इसका जो प्राइस है वो थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ है। इसमें अगर हम बात करें abhimanu IAS की, तो abhimanu IAS which is number one institute for HCS preparation, जिसमें 41 प्लस सिलेक्शन हुई थी 2021 में और 27 प्लस सिलेक्शन हुई है 2022 में, ठीक है। साथ ही साथ मैं इस फास्ट ट्रैक बैच की अगर बात करूं तो इसमें आपको मिलता है offline classes, online classes, C SAT classes, PDF and notes, test series and mentorship, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको इसमें अवेलेबल होती हैं, ठीक है। और अभी हम सेशन को शुरू करते हैं। देखिए जो बेसिक कॉन्सेप्ट है उसको आपने समझना है। देखिए ब्लड रिलेशन में आपको ध्यान रखना है कि किस तरह से इसमें क्वेश्चन में पूछा गया। देखिए मैं आपको टाइप बताता हूँ, इसमें क्वेश्चन के टाइप क्या रहते हैं। पहला तो रहता है आपका कि जो जनरेशन बेस्ड क्वेश्चन आएगा जिसमें कि आपको डायग्राम बनाना पड़ेगा, जनरेशन का डायग्राम, ठीक है, जैसे फैमिली ट्री हम बनाते हैं, ठीक है। सेकंड रहता है इसमें पॉइंटिंग टू या इंट्रोड्यूसिंग टू, ठीक है। तो ये काफी कॉमन क्वेश्चन है, पॉइंटिंग टू से आपको जनरली क्वेश्चन देखने को मिल ही जाते हैं, ठीक है। ये इसमें से अगर आपको क्वेश्चन देखने को मिले चाहे ना, पर इसमें से आपको जरूर देखने को मिलेगा, ठीक है। थर्ड आपका रहता है इसमें आ, इनका मिक्स्ड रहता है, ठीक है, उसमें भी जनरेशन बनाने को मिल सकती है। और एक रहता है इसमें कोडिंग टाइप, कि आपको उसमें कोड दिए होंगे, ठीक है, कोड के थ्रू आपको उसको फाइंड आउट करना है। और चौथा जो है इसमें रहता है पजल फॉर्म में। पजल जो है ब्लड रिलेशन आपको एक पजल फॉर्म में दिया जाएगा, डाटा को अरेंज करना है आपको दिया जाएगा, इसमें नंबर ऑफ पर्सन उनको अरेंज करो, उनके प्रोफेशन दिए होंगे, हो सकता है उन्हीं पर्सन्स के जो है अलग अलग उसमें कलर दिए हों, अलग अलग उनके कलर फेवरेट दिए हों, उनका कोई एक्सपीरियंस दिया हो, इस तरह से उसमें दिया होगा, ठीक है। तो हमें उसको अरेंज करना है। तो ये चार तरह के क्वेश्चन मिलते हैं, ठीक है। हम जो है वन बाय वन इन क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। पी वाई क्यूज भी हैं और साथ ही साथ मैंने कुछ उसमें क्वेश्चन ऐड भी किए हैं ताकि आपको कॉन्सेप्ट, ये सभी कॉन्सेप्ट आपको उसमें समझ आ जाए, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि आपने किन चीज़ों का ध्यान रखना है। देखिए जनरेशन में अगर हम बनाएंगे तो आपने ध्यान रखना है कि सबसे ऊपर आते हैं ग्रैंड पेरेंट्स। ग्रैंड पेरेंट्स की अगर हम बात करें तो ग्रैंड पेरेंट्स में आते हैं जो हमारे दादा दादी और नाना नानी, ठीक है। दादा दादी की अगर हम बात करें तो फादर के फादर एंड फादर के मदर, ठीक है। तो वहां पे वर्ड का यूज होगा पैटर्नल, ठीक है, पैटर्नल, पैटर्नल्स, ठीक है। पैटर्नल्स में जो फादर के डायरेक्टली रिलेटेड हैं और जो इसमें मैटरनल्स भी रहता है, ठीक है। मैटरनल्स कौन रहे, कौन से बनते हैं, जो कि मदर से डायरेक्टली रिलेटेड है, ठीक है। जैसे मदर के मदर, मदर के फादर, मदर के ब्रदर, मदर के सिस्टर, ठीक है। जो पेरेंट्स के ब्रदर सिस्टर होते हैं, ब्रदर जो होते हैं पेरेंट्स के, उनको बोलते हैं अंकल। अगर फादर के ब्रदर हुए तो पैटर्नल अंकल, अगर मदर के ब्रदर हुए तो मैटरनल अंकल, ठीक है। उसी तरह से जो सिस्टर्स होती है पेरेंट्स की, उनको बोलते हैं aunt, paternal aunt and maternal aunt, ठीक है। फादर के जो सिस्टर पैटर्नल एंड मदर की सिस्टर मैटरनल आंट, ठीक है। अब यहाँ पे पेरेंट्स वाली जनरेशन आती है। पेरेंट्स वाली जनरेशन में पेरेंट्स तो होंगे, उनके ब्रदर सिस्टर्स भी होंगे, इवन उनके कजन्स भी होंगे, तो इसी जनरेशन में आएंगे। उसके नीचे आते हैं चिल्ड्रन। तो चिल्ड्रन की जो जनरेशन है उसमें आप अपने आप को कंसीडर कर लो, आप लोग और आपके ब्रदर सिस्टर, ठीक है, आपके जो कजन्स वगैरह वो सभी इसमें आ जाएंगे, ठीक है। तो ये सभी चीजों का ध्यान रखना आपने, ठीक है, जो उसमें जनरेशन में। और साथ ही साथ एक और चीज इसमें आपने ध्यान रखना है, देखिए ब्लड रिलेशन में हमें मेल और फीमेल को असाइन करना है। तो मेल को जब आप असाइन करोगे तो मेल के लिए आपने याद रखना है प्लस साइन और फीमेल के लिए याद रखना है आपने इसमें माइनस। आप इसको इंटरचेंज भी कर सकते हो, आपकी चॉइस है, ठीक है। आप कैसे भी इसको डिनोट कर सकते हो, इवन आप इसको स्क्वायर फॉर्म में भी कर सकते हैं, इसको सर्कल फॉर्म में भी कर सकते हैं कि फीमेल की जगह सर्कल कर दो, ठीक है, वो आपकी चॉइस है, ठीक है।
साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने मैरिड कपल बताना बनाना है इसमें, तो मैरिड कपल के लिए साइन आप बनाओगे डबल लाइन, ठीक है। और बाकी रिलेशंस के लिए हम क्या करेंगे, बाकी रिलेशंस के लिए इसमें सिंगल लाइन से इसको डिनोट किया जाएगा, ठीक है, सिंगल लाइन। जैसे फादर टू सन रिलेशन है, mother to son, brother sister, उनके लिए क्या आएगा, उसमें सिंगल आएगा, ठीक है। तो मैं आपको डायरेक्टली क्वेश्चन पे ही लेके चलता हूँ, क्वेश्चन के थ्रू आपको ज़्यादा समझ आएगा। जैसे कि यहाँ पे ये क्वेश्चन गिवन है, ठीक है। सबसे पहले देखिए यहाँ पे गिवन है इसमें Q's mother is sister of P and daughter of M. इसमें क्या बात की गई है, इसमें क्यू की जो मदर, क्यू की मदर का नाम नहीं दिया गया है, ठीक है। क्यू की मदर जो है, क्यू की मदर यहाँ पे ये जो पर्सन है इसका नाम नहीं दिया गया, ठीक है। ये मदर है तो फीमेल, ठीक है, इसे ऊपर वाली जनरेशन में, इससे ऊपर वाली जनरेशन बनेगी पेरेंट्स की, ठीक है। ये जो है ये सिस्टर बन रही है पी की, पी की सिस्टर बन रही है, पी की सिस्टर बन रही है यही पर्सन, और क्यू की ही मदर एंड बोला गया तो उसका मीनिंग है कि ये फर्स्ट पर्सन के लिए आएगा। क्यू की ही मदर क्या बन रही है, डॉटर बन रही है एम की, तो ये एम की डॉटर बन रही है। यहाँ पे एम है, एम की डॉटर भी बन रही है, इसकी सिस्टर बन रही है, इसकी मदर। देखिए जेंडर जिसका गिवन है उसका नेम नहीं दिया गया, बट जिसका यहाँ पे नेम दिया गया है जिन पर्सन्स का, उनका जेंडर नहीं दिया गया। देखिए क्यू इसमें मेल भी हो सकता है, फीमेल भी, पी भी मेल या फीमेल, एम मेल या फीमेल। देखिए अगर मैं क्यू से एम का रिलेशन देखना चाहूँ तो देखिए इसकी मदर का ये फादर भी हो सकता है, मदर भी, तो हम इसको क्या बोलेंगे, इसमें बोलेंगे मैटरनल ग्रैंड पेरेंट बन रहा है, या तो ग्रैंड फादर या ग्रैंड मदर, ठीक है, मैटरनल में। आगे गिवन है इसमें S is the daughter of P and sister of T. S कौन है, डॉटर है पी की, पी की डॉटर है, मतलब इसके जो इसमें चाइल्ड आ गया तो चाइल्ड होगा नीचे, चिल्ड्रन होंगे नीचे और पेरेंट्स होंगे ऊपर, ठीक है। तो S is the daughter of P and sister of T, ठीक है। एस पी की डॉटर है और टी की सिस्टर है, तो दोनों तरफ से इसमें रिलेशन दिया गया। हमें क्या बताना है, हमें बताना है how is M related to T. ये एम किस तरह से रिलेटेड है टी से। ये एम देखिए एम किस तरह से रिलेटेड है, इन दोनों का ये फादर है, ये दोनों क्या है इसके आ, इन दोनों का ये फादर या मदर कुछ भी हो सकता है, पेरेंट है, ठीक है। इन दोनों का ये एम पेरेंट है, तो क्या आएगा इसके पेरेंट का पेरेंट, पेरेंट का पेरेंट क्या होता है, ग्रैंड फादर या ग्रैंड मदर कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो देखिए आपको ये ऑप्शन इसमें मिल रही है आइदर ग्रैंड फादर और ग्रैंड मदर, ये क्वेश्चन, ये जो है इसमें आंसर सही बनेगा, ठीक है। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में जेंडर किसी का नहीं दिया, इसलिए क्या आएगा इसमें आइदर और करके ऑप्शन आएगी, ठीक है। अगर मान लीजिए यहाँ पे ये ऑप्शन नहीं है, ठीक है, तो क्या आएगा, हम इस ऑप्शन में इस या तो ये ऑप्शन चाहिए या फिर जो है हमें इसमें से कि ये अगर ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, ये ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, तो कौन सा आएगा, तो ग्रैंड मदर, जो कि ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है, ठीक है। बट क्योंकि यहाँ पे none of the above option available है, जिसमें कि हम ये भी कर सकते हैं कि इसमें से कांट बी डिटरमाइंड या डाटा इनएडिक्वेट, ये भी ऑप्शन बन सकती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में गिवन है यहाँ पे कि दीपक सेड टू नितिन। देखिए ये जो है पॉइंटिंग टू वाला क्वेश्चन आ गया। दीपक ने नितिन से कहा, आपने पार्ट्स को समझना है। दीपक जो है इसमें स्पीकर है और इसने बोला नितिन को, नितिन की नितिन को बताते हुए कहा कि दैट बॉय, किसी बॉय की तरफ इशारा करते हुए बोला कि that boy playing with the football is the younger brother of the two brothers of the daughter of my father's wife. देखिए आपने क्वेश्चन को कहां से पिक करना, ये दीपक बोल रहा है यहाँ पे, जब इसने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया तो यहाँ पे बोल रहा है मेरे फादर की वाइफ, तो इसमें ये अपना रिलेशन भी बता रहा है ना कुछ ना कुछ, ठीक है। स्पीकर हमें हमेशा रिलेशन बताएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसको हम किस तरह से बना सकते हैं, देखिए सबसे पहले आपने पिक करना है इस पार्ट को कि माय फादर्स वाइफ, ठीक है। तो दीपक जो है, दीपक का जो फादर है, दीपक का ये फादर आ गया, फादर की वाइफ क्या बनेगी, उसकी मदर बनेगी, दीपक की मदर, ठीक है। फिर क्या करना है आपने, इसको ऑफ द वगैरह को इग्नोर करना है, नेक्स्ट पे जाना है। इसमें my father, my father's wife, मेरे फादर की जो वाइफ है मतलब उसकी मदर, मदर की जो डॉटर है वो दीपक की क्या हुई, उसकी सिस्टर। मदर की जो डॉटर है वो दीपक की सिस्टर बनी, ठीक है। इसकी डॉटर है तो इसकी सिस्टर बनी। अब देखिए डॉटर का आगे बोला है यहाँ पे ब्रदर, डॉटर के दो ब्रदर हैं मतलब इसकी सिस्टर के दो ब्रदर्स हैं, इसकी सिस्टर के दो ब्रदर्स हैं, उनमें से उनमें से कौन सा है, यंगर ब्रदर, ठीक है। उनमें से यंगर ब्रदर है वो कौन है, जो कि बॉय जो कि फुटबॉल खेल रहा है, ठीक है। तो इसमें से क्या बोल रहा है कि दीपक की जो सिस्टर है उसके दो ब्रदर्स हैं जिनमें से यंगर ब्रदर जो है वो फुटबॉल खेल रहा है, मतलब ये क्या आएगा, ये दीपक का ब्रदर बनेगा, ठीक है। दीपक की बहन का भाई मतलब इसका भी भाई हुआ, ठीक है। तो दो ब्रदर्स में से एक। अब यहाँ पे पूछा कि how is the boy playing football related to Deepak, तो दीपक का क्या हुआ है, दीपक का जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये इसका ब्रदर है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, ब्रदर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। देखिए ये क्वेश्चन भी आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में से है, प्रीवियस भी आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में से था। इसमें है Mala is the sister of Harish, Mala sister है हरीश की, Harish has two daughters, Harish की दो डॉटर्स हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप क्या करेंगे, डायग्राम बनाना शुरू कर देंगे। माला के लिए आप एम कर सकते हैं, Mala is the sister of Harish, इसको कंप्लीट भी लिख सकते हैं अगर आपके पास टाइम है, नहीं तो उसको एब्रीविएट कर दो। हरीश की सिस्टर है, Harish has two daughters, Harish की दो डॉटर्स हैं, ठीक है, जिनके नाम है रीमा एंड सीमा। इसकी दो डॉटर्स हैं रीमा।
and Seema, ठीक है। अब देखिए आगे है Reema is married to Satish. Reema की मैरिज किससे हुई है? सतीश से। सतीश नाम का कोई पर्सन है उससे मैरिज हुई है, मतलब इसका हस्बैंड, ठीक है। और Rekha is the mother of Satish. Rekha कौन है? रेखा मदर है सतीश की। अब देखिए यहाँ पे इसकी मदर को हम अलग से बनाएंगे, ठीक है। यहाँ पे आ जाएगी रेखा। अब देखिए रीमा के हस्बैंड की मदर है तो ये क्या बने? रीमा के हस्बैंड की मदर है इसकी मदर इन लॉ, और रेखा के बेटे की वाइफ है तो ये क्या बनेगी? ये बनेगी डॉटर इन लॉ, ठीक है। आगे है इसमें below are the given few points, few statements. इसमें स्टेटमेंट्स दी गई हैं। Based on the given information select which of the following statement is are definite true. इसमें से कौन सी डेफिनेटली ट्रू है, ठीक है। तो आपको इसमें पता चला कि ये माला क्या है, यहाँ पे इसमें ये दोनों भाई बहन है, इनकी बेटी है, इसकी दो बेटियां हैं, इसमें से एक मैरिड है जिसका हस्बैंड है सतीश और उसकी मदर के बारे में बताया गया। देखिए Reema is niece of Rekha. Reema क्या बन रही है? रेखा की जो डॉटर इन लॉ बन रही है, नीस तो नहीं बन रही, तो इसमें पहला पॉइंट आपका गलत बन रहा है, ठीक है। देखिए Rekha is mother in law of Seema. Rekha किसकी मदर इन लॉ है? ये रीमा की मदर इन लॉ सीमा की नहीं है, तो ये सेकंड पॉइंट भी क्या होगा? गलत बनेगा। Mala is the sister of Rekha. Mala क्या बन रही है? सिस्टर बन रही है क्या रेखा की? नहीं, ये भी इसमें नहीं है। तो क्या बनेगा इसमें से? हमें फाइंड आउट करना था कि कौन सा इसमें से सही बनेगा। तो देखिए इसमें से ये तीनों के तीनों गलत है, तो one two and three are false, ठीक है, तीनों गलत बन रहे हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में क्योंकि देखिए थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन है, हो सकता है कि इसी तरह से आपको पजल फॉर्म में बन जाए। आपको इसी तरह के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, ज्यादातर क्वेश्चन ऐसे देखने को मिलेंगे। इसमें गिवन है in a family of six persons two are males, सिर्फ दो मेल हैं और इनके रिमेनिंग जो है वो फीमेल है। The members of the family P Q R S T U, ये छह मेंबर्स हैं, ठीक है। There are two pairs of fathers and daughter, father और डॉटर के दो पेयर हैं, ठीक है। In the family S is the wife of Q, S wife है क्यू की, मतलब क्यू क्या होगा? क्यू उसका हस्बैंड होगा, ठीक है। R and Q are siblings, R and Q are siblings, R और क्यू सिबलिंग, सॉरी यहाँ पे मैंने इसको रिवर्स में कर दिया, आर और क्यू सिबलिंग्स है, ठीक है। तो ये मेल भी हो सकता है फीमेल भी। अभी सिबलिंग का मतलब है कि ये रियल में ब्रदर सिस्टर, ठीक है, बट क्लियरली ये नहीं पता होता कि कौन मेल है कौन फीमेल, ठीक है, ये इसका पता है। P is the wife of T, P wife है टी की, ठीक है, P is the wife of T, ठीक है, इसके बारे में अभी हमें पता है, ये हम अलग से करते हैं। U is the not daughter of S, U is not the daughter of S, S की डॉटर नहीं है, ठीक है, तो यू क्या होगा, सन भी हो सकता है उसमें, ठीक है। तो इसमें से below are the given few statements based on the given information, select which of the statement is are definitely true. देखिए अब यहाँ पे हमें बना के चलना है इसमें, क्योंकि इसमें से दो मेल थे, ठीक है, तो दो मेल ये बन गए, तो ये क्या बनेगी, फीमेल, ठीक है। और आगे देखिए इसमें हमें दो डॉटर दो सन के पेयर बनाने हैं, सॉरी दो फादर और डॉटर्स के पेयर बनाने। तो फादर का देखो यहाँ पे पेयर क्या बनेगा, इसमें से अगर हम ऐसे लेके चलें, देखिए यहाँ पे इसका पेयर बन सकता है, इसका फादर बन सकता है, ये टी, ये डॉटर बन गई, ठीक है, और इनका भी आगे क्या बनेगा, फादर डॉटर के पेयर बनने चाहिए। तो हमारे पास जो भी यहाँ पे गिवन है पॉइंट्स, इसमें से देखिए the two male members in the family are Q and T, तो ये क्यू और टी मेल मेंबर बनते हैं, पहला हमारा पॉइंट सही है, ठीक है। S is the mother of P, S mother है पी की। अब देखिए यहाँ पे क्या बोला था, U is not the daughter of S, U S की डॉटर नहीं है, ठीक है, तो किसकी डॉटर बनेगी, वो क्या बनेगा, वो सन बन सकता है, ठीक है, तो उसका सन भी बन सकता है, इवन इसका हस्बैंड भी बन सकता है, ठीक है। तो S is the mother of P, क्या क्लियरली हम पी के बारे में इसमें बता सकते हैं एस उसकी मदर है, ठीक है, नहीं बता पाएंगे, ठीक है। और आगे है T is also sibling of Q, T किसका सिबलिंग है, ये क्यू का सिबलिंग है, टी क्यू का सिबलिंग है, इसका सिबलिंग है, तो ये भी क्लियर नहीं है इसमें। T is the uncle of Q, ठीक है, तो इसमें से डेफिनेटली जो बन रहा है वो सिर्फ पहला ही बन रहा है, ठीक है, इसलिए क्या होगा ये, अगर आपको देखिए इंफॉर्मेशन गिवन नहीं है तो आपने बनाना भी नहीं है, आपने जबरदस्ती नहीं करना उसको, ठीक है। तो इतना सा हमें जो पता था उसके अकॉर्डिंग क्या है, सिर्फ ओनली वन is true, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे गिवन है, इसमें गिवन है कि A is the sister of B, B is married to D, तो इस तरह से आप बनाना शुरू करेंगे, A is the sister of D, A is the sister of B, B is married to D. देखिए अभी यहाँ पे इसका जेंडर क्लियर नहीं है तो हम नहीं बता सकते कौन मेल कौन फीमेल है, but D is the father of C, D father है किसका, सी का। और सी के बारे में देखिए यहाँ पे अगला पॉइंट पढ़ते हैं, इसमें सी के रिगार्डिंग दिया है, जैसे कि D has only one son and no daughter, मतलब डी का एक ही सन है जो कि बनेगा सी, कोई डॉटर नहीं है। और देखिए ये सी, सी का ये फादर है तो ये क्या बनेगी, मदर, मतलब ये दोनों सिस्टर्स हैं, ठीक है। अगला पॉइंट है H is the son of G, H son है जी का, B is the mother in law of G, B mother in law कैसे बनेगी जी की, जब सी की शादी जो है जी से हुई होगी और इन दोनों का सन कौन होगा, यहाँ पे एच, जो कि आपको प्रीवियस लाइन में दिया गया था, ठीक है। आगे इसमें गिवन है A is the, A is married to E, A की मैरिज किससे हुई है, ई से, तो ई कौन होगा इसका हस्बैंड। और आगे है F is the daughter of A, F daughter है ए की।
और हाउ इज ए, इसमें पूछा है how is A related to C, ये ए सी का क्या लगा, देखिए सी की मदर का, ये मदर की मदर की सिस्टर है, तो मदर की सिस्टर क्या होगी, मदर की सिस्टर होती है मौसी, मौसी को क्या बोलेंगे, आंट, मैटरनल आंट, बट इसमें क्योंकि आंट ही गिवन है तो हम क्या करेंगे, इसको जो है इसमें टिक कर देंगे। ओके, तो ये था आपका एक complete diagram based question. Next question आपको पॉइंटिंग टू के ऊपर दिया गया है, ठीक है। इसमें पूछा गया है कि pointing to a photograph a man says she is the only daughter in law of the only son in law of the mother of my wife's father in law's father's daughter's only brother. देखिए यहाँ पे इवन इसमें थोड़ा सा मिस्टेक है, क्वेश्चन के एंड में यहाँ पे पूछा नहीं गया कि how is the person in the photograph in photo related to man, ठीक है, मैन से किस तरह से रिलेटेड, हमें यही चीज को फाइंड आउट करना है। तो देखिए यहाँ पे pointing to a photograph man बोल रहा है कि she is the daughter in law of the only son in law of the mother of the wife. देखिए आपको क्वेश्चन यहां से शुरू करना है, यहां से पिक करेंगे क्वेश्चन को। देखिए इसमें बोला कि माई वाइफ्स, ये कंप्लीट एक ही पर्सन के बारे में बोला है, मेरी वाइफ के फादर इन लॉ, मेरी वाइफ का फादर इन लॉ मतलब क्या होगा, वाइफ के फादर इन लॉ मतलब उसके उस मैन का फादर बनेगा, ठीक है। तो इस तरह से आप डायग्राम बना सकते हैं इसमें कि ये मैन है, मैन की ये वाइफ है, वाइफ का फादर इन लॉ कैसे बनेगा, वाइफ का फादर इन लॉ बनेगा जब इस मैन का फादर होगा तो यहाँ पे इसका फादर होगा, ठीक है। Father in law's father, father in law का जो फादर है, फादर इन लॉ का फादर मतलब क्या होगा, इस मैन के फादर का फादर मतलब इस मैन का क्या बना, ग्रैंड फादर, ठीक है, ग्रैंड फादर। ग्रैंड फादर की जो डॉटर है, दादा की बेटी कौन होती है, बुआ, तो इनकी क्या हुई, ग्रैंड फादर की जो बेटी है वो बनती है बुआ। तो यहाँ पे मैं इस तरह से कर लेता हूँ, ये बुआ, ओके। और इस डॉटर का ओनली ब्रदर कौन है, ये बन गई बुआ, बुआ का ओनली ब्रदर कौन होता है, बुआ का ओनली ब्रदर होता है फादर। तो यहाँ पे जो है ये फादर ही हुआ। इसके बारे में इसमें कंप्लीट ये बताया गया कि ये मेरा फादर है, बट इसने क्या किया, बहुत सारे पर्सन का नाम इसमें इंक्लूड कर दिया। देखिए my father, अब देखिए आपने जब इस इस, इस चीज को फाइंड आउट कर लिया तो आपने रिवर्स में चलना है, ठीक है। देखिए मेरा फादर, फादर की वाइफ, फादर की वाइफ कौन हुई, मदर, ठीक है। अब आप यहाँ पे पहुंच चुके हैं, ये इसकी मदर है, मदर की आगे मदर है, मदर की आगे आगे मदर कौन होती है, मदर की आगे मदर होती है नानी, मैं सिंपल नानी लिख रहा हूं, ठीक है, या मैटरनल ग्रैंड मदर, ठीक है, मैटरनल ग्रैंड मदर, ठीक है। अब इस मैटरनल ग्रैंड मदर या नानी का ओनली सन इन लॉ कौन हुआ? ओनली सन इन लॉ मतलब इस पर्सन का ओनली सन इन लॉ। तो ओनली सन इन लॉ कौन बनेगा? जब इसकी एक ही बेटी है उसका जो हस्बैंड बन रहा है ओनली सन इन लॉ बन रहा है, ठीक है, मतलब ये फादर पे ही पहुंच गए फिर से, ठीक है। तो ये बन गया इसका फादर। अब इसके बाद हमने इस पर्सन से जोड़ना है इस पर्सन को आगे, only daughter in law, only daughter in law कौन बने? देखिए इस, इस मैन के फादर की ओनली डॉटर इन लॉ कौन बने? जब इसका एक ही बेटा उसकी वाइफ। तो यहां पे क्या आ रहा है, ये वाइफ। और इसमें जो क्वेश्चन पूछा गया था उसमें क्या था कि how is the person in the photograph related to man. ये फोटोग्राफ में जो पर्सन है वो मैन का क्या बना, वो बनती है उसकी वाइफ, ठीक है। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। आपने क्या करना है, आपने इस, इसको फिर से एक बार गो थ्रू करना है, ठीक है। ये थोड़ा लेंथी क्वेश्चन था, ऐसा क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो अपने एग्जाम में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, pointing to a photograph a woman says he is the son of the wife of my husband's father. देखिए क्या बोला है, हम इसको बिना पेन पेपर के करने की कोशिश करते हैं। देखिए वुमन बोल रही है कि मेरे हस्बैंड का जो फादर है, हस्बैंड का फादर कौन होता है, उसका जो फादर इन लॉ, उसका ससुर। इस वुमन का जो ससुर है, ससुर की वाइफ कौन हुई उसकी, उसकी सास हुई। अब सास का बोला गया इसमें सन, सास का सन कौन हुआ, उसका जो है उसका हस्बैंड भी हो सकता है, उसका देवर भी हो सकता है, ठीक है। तो दोनों में से कोई भी हो सकता है एक। तो उसमें से एक देखिए हमें क्या बताना है, हाउ इज द मैन. ये जो मैन क्या लगा, मैन हुआ उसके सास का बेटा। तो ये जो मैन है ये किस तरह से रिलेटेड है, अब हम ये तो नहीं बता सकते ना, अगर ओनली सन लिखा होता तब कौन बनता, उसका हस्बैंड ही बनता। सास का एक ही बेटा है वो कौन बना है, हस्बैंड। बट यहाँ पे क्योंकि क्लियर नहीं है तो क्या आएगा, इसके बारे में हम कह नहीं सकते, ठीक है। तो कांट से इसका आंसर बनेगा, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन है आपका कोडिंग के ऊपर, ठीक है। ध्यान रखना है कि कोडिंग में आपको दोनों तरह से कोडिंग दी जाती है, तो इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को इंक्लूड किया है। इसमें है P minus Q means Q is the son of P, P minus Q मतलब देखिए यहाँ पे जो पहला पर्सन ये है और दूसरा पर्सन ये, तो उसमें माइनस साइन क्या बता रहा है, माइनस साइन बता रहा है कि जो सेकंड पर्सन है ये बन रहा है पहले पर्सन का सन, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पे मल्टीप्लाई साइन क्या बोल रहा है कि जो पहला पर्सन है वो बन रहा है ब्रदर सेकंड पर्सन का। उसी तरह से जो डिवाइड साइन है वो क्या बोल रहा है कि जो सेकंड पर्सन है वो सिस्टर बन रहा है पहले पर्सन का। और प्लस साइन जो है वो क्या बता रहा है कि पहला पर्सन जो है मदर बन रहा है सेकंड पर्सन का, ठीक है। तो हमें क्या करना है, हमें इस इक्वेशन में इसको यूज करना है, ठीक है। देखिए मल्टीप्लाई क्या दिया गया, मल्टीप्लाई का मीनिंग है ब्रदर, कौन, इसमें पहला पर्सन ब्रदर बनेगा तो उसमें क्या होगा, N is the brother of के, ठीक है, और के के बाद है माइनस, माइनस साइन को आप यहाँ पे देखेंगे, इसमें क्या गिवन है कि जो सेकंड पर्सन है वो पहले पर्सन का क्या बन रहा है, सन। तो उसमें क्या आएगा कि एम जो है वो सेकंड पर्सन जो है वो पहले पर्सन का सन बन रहा है, तो ये सन बना ना, तो इधर से हम के का जेंडर बता पा रहे हैं ना ही इधर से। इसका ये के क्या होगा, ब्रदर भी हो सकता है, सिस्टर भी, इसका ये के क्या होगा, फादर भी हो सकता है, मदर भी, मतलब पेरेंट बन रहा है, ठीक है। आगे देखिए इसमें गिवन है डिवाइड, डिवाइड क्या बता रहा है, डिवाइड बता रहा है इसमें कि जो सेकंड पर्सन है दैट इज क्यू, ठीक है, वो क्या बनेगा, पहले पर्सन का सिस्टर बनेगा। इसी तरह से एल जो होगा वो एम की सिस्टर बनेगी, यहाँ पे ये सिस्टर बन रही है, ठीक है। जब आपके पास डायग्राम आ गया तो उसमें क्या पूछा गया वो देखना है। इसमें बोला गया कि which of the following is definitely true, इनमें से कौन सा डेफिनेटली ट्रू है। तो ये आपको दिए गए equation, K is the father of L and M, K किसका फादर है, एल और एम का। देखिए के का जेंडर क्लियर नहीं है ना, तो जहां पे भी इसके बारे में फादर या मदर बोलेंगे तो वो क्या होगा, वो स्टेटमेंट गलत होगी ना, क्योंकि उसमें डेफिनेटली नहीं बता पाएंगे। L is the daughter of K and is niece of her uncle N. अब देखिए ध्यान से देखिए, एल के की डॉटर तो बन रही है, ठीक है, साथ ही साथ देखिए इसका, इसकी जो ये पेरेंट है, पेरेंट का ब्रदर बन रहा है, तो पेरेंट का ब्रदर कौन होता है, अंकल, अंकल की ये नीस भी तो बन रही है, तो ये दोनों चीजें इसमें जो है ट्रू बन रही है, इसलिए क्या आएगा, सेकंड ऑप्शन इसका आंसर बनेगा। तो देखिए थर्ड क्यों गलत है, K is the father of M and L, K father है किसका, एम और एल का, तो ये गलत है। और साथ ही साथ देखिए M is the uncle of K is brother N, M K के ब्रदर एन का अंकल है, तो वो भी गलत है, ठीक है। इसलिए कौन सी ऑप्शन आएगी, बी जो होगा इसका आंसर बनेगा, ठीक है, जो कि डेफिनेटली ट्रू बन रहा है, ठीक है। तो ये थे हमारे कुछ क्वेश्चंस। आई होप आपको कॉन्सेप्ट्स और जो पी वाई क्यूज है वो आपको समझ आ चुके होंगे। And that is all for now. तो जाने से पहले ये कहना चाहता हूँ कि please like this video, subscribe our channel and share this video. Thank you so much.